हेलो एवरीवन, चलिए आज मैं आपको बीएड में आपको जो द्वितीय चरण की द्वितीय सूची जारी होने वाली थी उसमें कैसे आप चेक करेंगे कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है या नहीं मिला है। आज मैंने पूरा जानकारी जो है, जितना मुझे जो कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है उस कॉलेजों में जाके फीस स्ट्रक्चर और कैसे जो प्रतीक्षा सूची आएगी इसके बारे में पूरा जानकारी जो है आज मैंने सभी जितना कॉलेज जो मेरे राजनांदगांव के आसपास है सभी कॉलेजों में जाके मैंने पता किया है। ठीक है, तो द्वितीय चरण की द्वितीय सूची को कैसे आप जो है देखिए, आज है उनतीस दिसंबर। ठीक है, उनतीस दिसंबर को, तो आज उनतीस दिसंबर को द्वितीय चरण की द्वितीय सूची जो है जारी कर दी गई है। आज से ही उनतीस दिसंबर से दो जनवरी तक आप एडमिशन ले सकते हैं। मैं सभी कॉलेजों में जाके एक ही चीज़ पता किया हूँ कि इस तारीख तक लोग एडमिशन लेंगे, उसके बाद अगर कोई सीट बच जाता है तो ये तीन जनवरी को आपको एक रिक्त सीट की जानकारी होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, बहुत लोग कमेंट करके भी पूछे कि सर कैसे आवेदन करेंगे, मैं तो अलग सिटी में रहती हूँ, मैं तो कहीं और फॉर्म को मतलब कि रहते ना कि कहीं जैसे मैं राजनांदगांव में हूँ लेकिन मैंने रायपुर का डाल दिया तो मैं कैसे करूँगा। तो करना ये है, यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ लिखा हुआ है, ये देखिए, जिन्होंने प्रथम चरण और द्वितीय चरण में फॉर्म भरा था लेकिन उसको एक भी कॉलेज नहीं मिल पाया या आवंटित ही नहीं हुआ, तो उसके आवेदन को डायरेक्टली उसको आवेदन करने की जरूरत नहीं है। उसको क्या करेगा, उसका अगर एक भी चरण में भी, ठीक है, एक भी चरण में आपको कॉलेज नहीं मिला है तो उसका ऑटोमेटिकली प्रतीक्षा सूची में, तो सर वही भी मैं जब गया तो बोले कि रिक्त सीट आने के बाद जिन लोगों ने फॉर्म भरे उसका प्रतीक्षा सूची में नाम आएगा। इसके अतिरिक्त जैसे मुझे कि अभी एक कॉलेज अलॉटमेंट हुआ, आपको दिखाऊंगा कैसे चेक करना है। मुझे कॉलेज मिला हुआ है बट मैं क्या करना हूँ, मुझे नहीं लेना है उस कॉलेज में। ठीक है, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है जिसको कॉलेज अलॉटमेंट हो चुका है वे भी, लेकिन वो प्रवेश नहीं लिया, तो वे भी निर्धारित शुल्क जमा कर आवेदन कर सकते हैं। तो आप जिस कॉलेज में भी लेना चाहते हैं आपको वहाँ जाना पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि आप एक ही कॉलेज में आवेदन करेंगे, सभी आपके पास, जैसे आपके जिस कॉलेज में भी लेना चाहते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, तो सभी में आपको आवेदन को भरना है। वहाँ आपको कुछ देंगे फॉर्म, उसको आपको फिलअप करना है। फिर एक टाइम आएगा, ये देखिए इस तारीख को वो लोग सूची जारी कर देंगे। आवेदन प्रस्तुत करने की तिथि कब होगी, तो ये लोग प्रतीक्षा सूची जारी करेंगे, जिन जिन लोग का नाम है जारी। तो आपको पहले ही ये जो होगा ना अंतिम वाला, इसी दिन जाके तीन तारीख को ही फॉर्म को भर देना है वहाँ कॉलेज में जाके, आपको इसका वेट नहीं करना है। जिन लोग तो जो प्रथम चरण द्वितीय चरण तो ऑटोमेटिक हो जाएगा, वो लोग वेट करेंगे, बट जिन लोग जमा करना चाहते हैं वो लोग को एक बार सीधा अच्छा है कि आप जाइए कॉलेज में और सीधा अपना फॉर्म को भरिए, वो पूरी जानकारी आपको कॉलेज वाले देंगे। ठीक है, तो ये बहुत ईजी है। अपने कॉलेज, जिस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे नाम आए या ना आए, आप जाके पता कीजिए। और ये ध्यान देना है, अंतिम चरण के लिए पंजीयन जो चालू होगा वो तीन जनवरी को फॉर्म भर लीजिए। ठीक है, तो चलिए अब आपको कैसे चेक करना है कि मुझे सेकंड जो सेकंड चरण की द्वितीय सूची में मेरा नाम आया है नहीं आया, तो आपको यहाँ पे देखिए S C E R T search करना है गूगल में। ये हो जाने के बाद में आपको सर्च कर लेंगे तो कुछ इस तरह आपके पास ओपन हो जाएगा। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो साफ साफ लिखा हुआ है, देखिए बी एड काउंसलिंग। ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए आपको ये पूरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ये आप इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं जो भी पढ़ना चाहें तो। यहाँ पे लिखा हुआ है लिंक वाला पोर्शन कि द्वितीय बी डी बी एड के पाठ्यक्रम के लिए लिंक, तो आपको बस इसको क्लिक करना है। डायरेक्टली आपको लिंक तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे। अब ये देखिए फोर्थ फेज के लिए तेरह सितंबर से इसके बीच में चलना था, ठीक है, जो जिस कारण कुछ कारण से ये रुक गया था। अब यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करेंगे और कैसे Allowment Letter को आपको डाउनलोड करना वो भी बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखना है। ये है रिक्त सीटों की जानकारी कि कौन कौन से कॉलेज में कितना सीट बचा है उसको अब यहाँ से मिल जाएगा। अब आपको चेक करना है कि आपको कोई कॉलेज मिला नहीं मिले, तो यहाँ पे देखिए लाइन से लिखा हुआ है अलॉटमेंट लिस्ट। तो इस कॉलेज में आप किस, या देखो आप रोल नंबर डाल के भी चेक कर सकते हो या चाहे तो आप इंस्टीट्यूट वाइज भी देख सकते हो। तो सबसे अच्छा है कि आप अपना नंबर डाल लीजिए, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको याद होगा, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर। एक मिनट, क्या किया हूँ, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को चॉइस कर लिया हूँ, ठीक है, और उसके बाद सर्च करूँगा तो मुझे जो कॉलेज मिला है वो दिखा देता हूँ। ये देखिए मुझे जो है सोमनी महाविद्यालय कॉलेज जो कि राजनांदगांव में है, सोमनी के पास, वहाँ पे मुझे अलॉटमेंट हुआ है। बट मैं जो है इस कॉलेज में नहीं लेना चाहता क्योंकि मैंने इंक्वायरी करने गया है, ऐसा मुझे बोलना नहीं चाहिए। बट यहाँ फीस, आप कोई भी कॉलेज में एडमिशन लेने जाए तो आपका जो अलॉटमेंट, जो आपको अलॉटमेंट जो लेटर होगा ना अलॉटमेंट का, वो एक्सेप्ट करने से पहले आप उस कॉलेज में जाइए और पहले फ़ीस को पता कीजिए कि क्या फ़ीस है, कैसे ले रहे हैं, क्या है, ठीक है। अदर कॉलेज में मैंने बहुत सारे कॉलेजों में पता किया कि लगभग सभी कॉलेजों को मैं देखो ऐसे बोलना नहीं चाहिए, सब कॉलेज का अलग अलग फ़ीस होता है, वो अपने हिसाब से लेते हैं, ठीक है। बट इतना भी नहीं होता है, बट कई कॉलेज वाले लोग जो है बहुत ही ज़्यादा फीस ले रहे हैं। लगभग फीस जो है बीस हज़ार से लेके पर सेमेस्टर की बात करूँ, ये ज़्यादा से ज़्यादा तीस हज़ार होना चाहिए पर सेमेस्टर, या ये भी नहीं होता पच्चीस हज़ार तक ही रहता है, इतना के बीच में लोगों का पर सेमेस्टर वाइज होता है। बट कई कॉलेजों में चालीस हज़ार रुपये पर सेमेस्टर ये लोग ले रहे हैं फीस, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। तो ऐसे में अगर मैं चार सेमेस्टर की बात करूं तो एक लाख साठ हज़ार तो दो ईयर का हो जाएगा। तो बताइए पर सेमेस्टर चार सेमेस्टर होता है बीएड में, जिस वाइज मैं जो है नहीं लेना चाहता क्योंकि बहुत ज़्यादा है ऐसे। सभी कॉलेजों में मैंने पता किया है लगभग पच्चीस हज़ार, बाईस हज़ार, बीस हज़ार है, बट यहाँ कुछ ज़्यादा ही है, इस कारण मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। जो लास्ट चांस मिलेगा उसमें मैं इंस्टीट्यूट लेवल में एडमिशन करके देखूंगा, अगर मुझे नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट फिर से मैं प्री बीएड का एग्ज़ाम दूंगा और उसमें अच्छा से ज़्यादा से ज़्यादा स्कोरिंग करके जो मेरा जो मनपसंद कॉलेज है उसी में एडमिशन लूँगा। तो चलिए अब आपको Allowment Letter कैसे जानकारी चाहिए, डाउनलोड करना है तो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे करना है आपको, ये एप्लीकेंट आईडी है, आपको अपना एप्लीकेंट आईडी नोट करके रखना, अगर भूल गए हो तो आप रजिस्ट्रेशन नो यू रजिस्ट्रेशन पे डालिए और व्यापम का जो आपका रोल नंबर है वो डाल दीजिए, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक किए, उसके बाद में अगर आप फॉरगेट भूल गए हैं पासवर्ड तो इसमें करेंगे ना तो आपका सबसे अच्छा है, अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए तो सिर्फ इसमें बस कीजिए, डायरेक्टली आपका ओपन हो जाता है। जैसे यहाँ पे दिखाता हूँ, ये देखिए, बस आपको रजिस्ट्रेशन नंबर तो आपको याद करना पड़ेगा, पासवर्ड भूल गए हो तो इसमें से मिल जाता है। चलिए मैं आप अलॉटमेंट नंबर आपको निकाल के दिखाता हूँ अपना।
तो यहाँ पे मैंने जो है लॉगिन कर लिया। अब लॉगिन कर लेता हूँ, अब आपको दिखाता हूँ मैं। कैप्चा कोड गलत है बोल रहा है। देखो सभी यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से, मतलब जो यूनिवर्सिटी नहीं जो कॉलेज है वो अपनी, क्योंकि ये प्राइवेट जो हो रहा है, गवर्नमेंट कॉलेज तो नहीं है, तो सभी का अपना अपना फीस का रहता है, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये देखिए ओपन हो गया, वेट करते हैं थोड़ा। अब यहाँ पे आपको अगर कॉलेज मिल गया होगा तो आपको तो दिख गया होगा, आपका नाम वहाँ से चेक करेंगे तो ठीक है। यहाँ पे अगर कोई कॉलेज अलॉटमेंट हुआ होगा तो आपको ये देखिए ये मिल जाएगा Allowment Letter. देखिए मैंने इतना सारा कॉलेजों में अप्लाई किया था, Sanskar city, Shri Ram college, royal college और सोमनी महाविद्यालय, जो कि मुझे सोमनी महाविद्यालय मिला था, बट जो है मैं किसी कारण नहीं करना चाहता। और एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट जो है कॉपी दी देवादा में भी डाला था, कॉन्फ्रेंस में भी कॉलेज में डाला था, बट मुझे यहाँ पे नहीं मिला, एक ही कॉलेज मिला सोमनी महाविद्यालय, ठीक है। यहाँ से आप अपना Allowment Letter जो है डाउनलोड कर लीजिए। ये देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रहा है, आपको जो भी कॉलेज मिला होगा, और एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा और रिजेक्ट का ऑप्शन आएगा। नहीं पसंद तो आप रिजेक्ट कर लीजिए, लेकिन याद रखना इसको बहुत ज़रूरी है एक्सेप्ट और रिजेक्ट करना। अभी मैं रहने देता हूँ, कल जो है तीन तारीख से पहले इसको रिजेक्ट कर दूंगा, क्योंकि मुझे इस कॉलेज में नहीं लेना है एडमिशन, क्योंकि अगर मैं रिजेक्ट करूँगा तभी सामने वाले जो है रिक्त सीटों की जानकारी उसको मिल जाएगा, ठीक है, कि ये नहीं लेना चाहता, अलॉट हुआ है। मैं लॉग आउट कर देता हूँ, ठीक है। बाकी आप जो है इंस्टीट्यूट लेवल में फिर से जो है फॉर्म आपको भरना है ताकि आपको कॉलेज फिर से मिल सके। कैसे मिलेगा वो भी मैं बहुत ही जल्दी जो है तीन तारीख के बाद फिर से फॉर्म भरूंगा, तो आपको जो भी कॉलेज मिला, अगर लगता है कि आपको नहीं भाई एडमिशन लेना चाहिए तो बिल्कुल ले लीजिए। यहाँ से अपना इंस्टीट्यूट वाइज जो है सभी सर्च कर सकते हैं। जैसे किसी को इंस्टीट्यूट वाइज चेक करना है कि कौन सा कॉलेज मिला है या नहीं, तो यहाँ से चॉइस कर लीजिए आप अपने हिसाब से। जैसे मैं कोई एक चीज़ दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको सभी कॉलेजों का नाम मिल जाएगा। जैसे ये खालसा कॉलेज है, सर्च करेंगे तो खालसा कॉलेज में जिन जिन लोग का रैंक के आधार पर देखिए यहाँ तो छब्बीस सौ वाले रैंक को मिला है, बहुत मतलब यहाँ अच्छा खासा रैंक वाले को भी मिल रहा है, जैसे बहुत लोग हैं देखिए नाम। तो आप इस तरह अपना चेक कर सकते हैं कि आपको इस कॉलेज में कितने लोगों को मिला। बाईस सीट खाली है यहाँ पे, तो बाईस सीटों को मिला। अब इस बाईस लोग अगर एडमिशन लेना चाहिए, देखिए यहाँ खुद देख लीजिए चौवन हज़ार इकसठ हज़ार रैंक वालों को मिल रहा है, यहाँ इकतीस हज़ार, मतलब मुझे इस कॉलेज में मिल जाता क्योंकि ओबीसी वाला और इसको इकतीस हज़ार में मिल रहा है, मेरा तो कम ही रैंक था। यहाँ भी चांस रहता मिल जाता है, बट ये क्या है बहुत दूर हो जाता है राजनांदगांव से, तो इस तरह अपना चेक कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी और जानकारी तो बिल्कुल कमेंट करके ज़रूर पूछिए। हाँ, और रही बात कि इंस्टीट्यूट लेवल में आपको कुछ नहीं करना है, देखिए ज़्यादा वो मत कीजिए। दो तारीख जैसे ही ख़त्म होगा आप तीन तारीख को कीजिए, डायरेक्टली जाइए आप अपने इंस्टीट्यूट में। कई लोग का डाउट रहता है कि हम उसके आवेदन को कहाँ से लाएंगे, कैसे डाउनलोड करेंगे, कुछ मत कीजिए, चुपचाप जाइए अपने जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वहाँ विजिट कीजिए, पूरी जानकारी आपको इंस्टीट्यूट वाले लोग बता देंगे। जो भी फीस है, फीस स्ट्रक्चर है, बहुत कॉलेजों में गए वो लोग फीस स्ट्रक्चर ही नहीं बताते, पहले इंस्टीट्यूट लेवल का आने दीजिए, उस दिन आइए फिर बताएंगे बोलते हैं, ठीक है। तो वेट करिए उस दिन का।
ओके।